कोरोना का वार इंडस्ट्री बदहाल इसमें आपका स्वागत है मैं हूं मिर्तुन्जय कुमार जा चीन से निकला कोरोना वैरस लोगों को तो बिमार करी रहा है उसने इंडस्ट्री के सामने भी संकट की इस तिक खड़ी कर दी आटो सेक्टर को कंपोनेंट्स नहीं मिल रहे हैं तो फार्मा सेक्टर कच्चा माल ना मिलने से परिशान है और देश का इलक्ट्रोनिक सेग्मेंट को चीन से प्रोड़क्ट नहीं मिल पा रहे हैं खुल मिलाकर इस तती बेहत चिंता जनक बन गई है आम आदमी के लिए भी इंडस्ट्री के लिए भी और सरकार के लिए भी लेकिन इन सब के बीच सवाल ये खड़ा होता है कि आखिरकार ऐसा हो क्यों रहा है भारत में चीजों की मैनुफेर्चिरिंग में क्या परिशानी आ रही है क्या मेकिन इंडिया अपना कमाल नहीं दिखा पा रहा है या फिर बात कुछ और है इन ही मुद्वपर आज के शो में अपने खास मेमानों के साथ हम चर्चा करेंगे लेकिन उसने पहले देखिए यह रिपोर्ट चीन की सरहदें लांग चुका कुरोना वाइरस दुनिया भर में अब तक 4,300 से ज़ादा जिंदगियां ले चुका है आलम ये है कि दुनिया का मैनिफेक्टरिंग हब कहलाने वाले चीन में फैक्टरियां बंद है फिर चाहे मुबाइल मैनिफेक्टरिंग की हो, फार्मा सेक्टर की हो या फिर आटो सेक्टर की दिन बीतने के साथ स्थितियां खराब होती जा रही हैं और भारत में तो हालात और बिगड़ रहे हैं पहले से परिशान चल रही आटो सेक्टर की हालत पतली हो चुकी है क्योंकि आटो सेक्टर के चीन से आने वाले सप्लाई चेन बुरी तरप प्रभावित हैं इस यह में यानी Automotive Component Manufacturers Association of India के मुदाबिक भारत ने पिछले वित्वर्ष में 17.1 बिलियन डॉलर के Component इंपोर्ट किये थे जिसमें चीन से सबसे अधिक 27 परसेंट यानी 4.5 बिलियन डॉलर का समान था भारत जाद तर, Drive Transmission, Steering, Engine से जुड़े Parts, Electrical और Electronic Parts, Suspension जैसी चीजें इंपोर्ट करता है इन में से चीन से, इंजन से जुड़े Parts, Electrical और Electronic Parts इंपोर्ट किये जाते हैं लेकिन आब सामानों की सप्लाई कुछ वक्त से ठब पड़ गई है हाला कि Honda Motorcycle and Scooter India के Senior Vice President या अधवेंदर सिंग गुलेरिया का मानना है कि कोरोना वाइरस का जादा हसर अभी नहीं पड़ा है कोरोना वाइरस की वज़े से पार्मा इंडस्ट्री पर भी संकट के काले बादल मंडरा रहे हैं क्योंकि बाजारों में मास्क और दूसरी चीजों की किल्लत पहले से है और दवा कंपनियों के पास दवा बनाने के लिए कच्चे माल की कमी होती जारी है दवा कंपनियों की माने तो अगर दो महीने में कच्चा माल नहीं मिला तो परेशानी बढ़ेगी क्योंकि जातर दवाओं का सिर्फ दो से धाई महीने का ही स्टॉक है और सिर्फ दो महीने तक दवाएं बनाने का कच्चा माल मौजूद है सरकार ने जरूरी दवाओं की सप्लाई घरेलू बाजार में बनाए रखने के लिए 13 दवाओं के साथ साथ कच्चे माल और उनके फॉर्मिलेशन के निर्याद पर सक्ती बढ़ाई थी अब कंपनियों को इनके निर्याद से पहले सरकारी मन्जूरी लेनी होगी जिन दवाओं के निर्याद पर सक्ती बढ़ी है उसमें बुखार और दर्द में काम आने वाली पैरसीटमॉल, इंफेक्शन में काम आने वाली दवाएं, कई एंटी बायोटिक्स दबाएं प्रेग्निंसी में काम आने वाली दवाओं के साथ विटमिन भी भी शामिल है देश का इलेक्ट्रोनिक सेक्टर भी कोरोना वाइरस की मार से अच्छूता नहीं क्योंकि देश में 80% से ज़ादा कंपोनेंट्स चीन से आते हैं और पिछले एक महिने से चीन से सप्लाई पूरी तरह बंध है आपको बता दे कि चीन, एसी, फ्रिज कंप्रेशर, वाशिंग मशीन मोटर और प्लास्टिक पार्ट का सबसे बड़ा सप्लायर है कोरोना के कारण चीन से व्यापार करीब करीब ठप पड़ा हुआ है जहां कंप्निया एसी और फ्रिज को स्टॉंक करना फरवरी मार्च से शुरू कर देती थी इस बार उनकी सप्लाई होगी या नहीं अब इसी पर सवाल खड़ा हो गया है नतीजा ये कि ना तो कंप्निया नए प्रोड़क्स बाजार में उतार पा रही है नहीं मौजूदा प्रोड़क्स के जरूरी पार्ट की पूर्ती मांग के मुताबिक कर पा रही है नतीजा ये कि आने वाले दिनों में कीमतें बढ़ सकती है वी डूंट फोसी डिमांड ब्कोज हम जो डिमांड है वही केटर नहीं कर पा रहे है कोरोना वाइरस एक तरफ लोगों को बिमार कर रहा है तो दूसरी तरफ इंडस्ट्री को भी न तो आटो इंडस्ट्री की हालत अच्छी है न इलेक्ट्रोनिक सेक्टर की सेहत और सबसे ज़रूरी फार्मा सेक्टर दो महीने का कच्चा माल होने की बात कह रहा है और इसका असर अर्थ विवस्था पर भी पढ़ रहा है हमारी और आपकी जिंदगियों पर, जेबों पर सब पर असर है क्योंकि मांग के मुताबिक सप्लाई नहीं है और चीजों की कीमते बढ़ रही है अनुराक्षा और दानिशानन के साथ गजेश कुमार, Z.Media